हेलो एवरीवन, तो देखिए अभी हम लोग क्लास नाइन्थ के बायोलॉजी को पढ़ रहे हैं, जिसमें आपको चौथा चैप्टर पढ़ाया जा रहा है हेल्थ एंड डिजीज एंड स्वास्थ्य एवं रोग। और इसमें लास्ट क्लास में हम लोग टीबी बीमारी के बारे में पढ़े थे। तो जितने सारे इन्फेक्शियस डिजीज है, संक्रामक रोग है, उन सब के बारे में पढ़ा जा रहा है, जिसमें हम लोग पढ़ चुके हैं अभी तक मलेरिया के बारे में जो प्रोटोजोआ के कारण होता है, टाइफाइड के बारे में, टीबी के बारे में। तो इन सारे रोगों के बारे में जो हम बताए हैं, अगर आप उन सारे वीडियोस को नहीं देखें तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक है, आप वहां से देख सकते हैं। और आज के क्लास में एक बहुत बड़े बीमारी के बारे में हम लोग पढ़ने वाले हैं, और ये क्या है, तो ये है एड्स। अब एड्स के बारे में समझिएगा ध्यान से, कितना घातक बीमारी है और इसके रोकथाम के लिए हम क्या उपाय करेंगे, इसका नियंत्रण करने के लिए कोई मेडिसिन वगैरह है या नहीं, इन सारे चीज़ों के बारे में हम लोग समझेंगे। तो देखिए सबसे पहली चीज़ कि हम बात करेंगे यहाँ एड्स का पूरा नाम क्या होता है। तो सबसे पहले हम आपको बता दें कि एड्स का पूरा नाम होता है acquired immuno acquired immuno deficiency syndrome, acquired immuno deficiency syndrome. अब इस, ये जो इसका पूरा नाम है, इसका मतलब आप लोग समझिए जरा कि इसका मतलब क्या होगा। एक्वायर्ड का मतलब कि जो हम लोग एक्वायर करते हैं, यानी कहीं से हम प्राप्त करते हैं। इम्यूनो डिफिशियंसी, तो इम्यूनो का मतलब आप समझ रहे हैं कि हमारे शरीर में जो प्रतिरक्षा तंत्र है, यानी जो इम्यून सिस्टम है, उसमें डिफिशियंसी आने लगेगा, यानी उसमें कमी आने लगेगा। और ऐसा सिंड्रोम जब हमारे शरीर में दिखाई देगा तो यही एड्स बीमारी कहलाएगा। तो देखिए डिफिशियंसी का मतलब होता है कमी, और हमारे जो प्राकृतिक प्रतिरक्षा तंत्र है, यानी हमारे शरीर का जो नेचुरल इम्यून सिस्टम है, उसमें ही कमी आने लगेगा। यानी ये एड्स का जो पूरा नाम है, इस पूरा नाम से हमें पता चल गया कि एड्स बीमारी में आखिर होता क्या है। तो देखिए सबसे पहले हम आपको बता दें कि एड्स जो बीमारी है यह एक वायरल डिजीज है, यानी वायरस के कारण होने वाला रोग है। और ये किस वायरस के कारण होता है, तो एक वायरस है जिसका नाम है H I V. H I V के कारण यह बीमारी होता है। एच I V का पूरा नाम क्या होता है, इसका पूरा नाम है human immuno deficiency virus. Human immuno deficiency virus ये एच I we का पूरा नाम है। और इसी वायरस के कारण, यानी एच I we के कारण ही हमें एड्स की बीमारी होती है। तो देखिए एड्स की बीमारी जब हमारे स-, हमको होगा तो उसमें उसका सबसे प्रधान लक्षण क्या है, एड्स की बीमारी में क्या होता है कि अब हमारे शरीर का जो नेचुरल इम्यून सिस्टम है, ठीक है, हमारे शरीर का जो प्राकृतिक प्रतिरक्षा तंत्र है, यानी नेचुरल इम्यून सिस्टम, ये कमज़ोर हो जाता है और धीरे-धीरे हमारे शरीर का नेचुरल इम्यून सिस्टम समाप्त होने लगता है। अब आप खुद से अनुमान लगा सकते हैं, जैसे मान लीजिए कि आपको कभी हल्का फीवर हुआ, खांसी, सर्दी, एनीथिंग, छोटी-मोटी जब बीमारियां होती है तो उसके लिए हमें अलग से दवाएं नहीं लेनी पड़ती, वो अपने आप ठीक हो जाता है। और छोटी-मोटी बीमारियों के लिए हमें दवाएं लेनी भी नहीं चाहिए। अब देखिए हमारे शरीर में एक प्रतिरक्षा तंत्र काम करता है जो इन छोटे छोटे बीमारियों से लड़ता है और इन छोटे छोटे बीमारियों को अपने आप ठीक कर देता है। जैसे जब आपको ब्लड के बारे में पढ़ाए थे तो वहाँ पे डब्ल्यूबीसी बताया था और वहाँ समझाए थे कि डब्ल्यूबीसी कैसे हमारे शरीर में प्राकृतिक प्रतिरक्षा तंत्र के रूप में काम करता है। बहुत सारे रोग उत्पन्न करने वाले रोगाणु जब हमारे शरीर में प्रवेश करता है तो डब्ल्यूबीसी उसे नष्ट कर देता है। तो डब्ल्यूबीसी के जैसे और न जाने कितने सारे पार्ट्स हमारे शरीर में है जो अलग अलग प्रकार की बीमारियों से हमारी रक्षा करते हैं। लेकिन अगर हमें हमारे शरीर में एचआईवी प्रवेश कर जाए, अगर हमें एड्स की बीमारी हो जाए, तो ये जो हमारा नेचुरल इम्यून सिस्टम है जो हमें विभिन्न बीमारियों से रक्षा प्रदान कर रहा है, वो इम्यून सिस्टम ही धीरे धीरे समाप्त होने लगेगा और हम आसानी से बहुत सारे बीमारियों से संक्रमित होने लगेंगे। और कोई भी बीमारी होगा तो जल्दी ठीक ही नहीं होगा, क्योंकि हमारा जो नेचुरल इम्यून सिस्टम है यही वीक हो गया, यही कमज़ोर हो गया है। तो देखिए एड्स जो बीमारी है, अब हम बात कर रहे हैं आपको कि इस बीमारी के लक्षण कौन-कौन से हैं, यानी कौन-कौन से सिम्टम्स है, ठीक है। मतलब हम कैसे इस डाउट में आएंगे कि हमें कहीं एड्स की बीमारी तो नहीं हो गया, यानी कोई भी एड्स का रोगी जो होता है उसके शुरुआती लक्षण कौन-कौन दिखाई देते हैं उसके बारे में हम लोग जानने वाले हैं। तो देखिए इसका सबसे पहला लक्षण क्या होगा कि एड्स बीमारी में लगातार, मतलब जो रोगी होगा लगातार बीमार पड़ते जाएगा, यानी लगातार बीमार पड़ते रहना, ये इसका पहला लक्षण है, यानी हमेशा कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ बीमारी होते जाएगा। दूसरी चीज़ कि जब भी बीमारी होगा वो जल्दी ठीक ही नहीं होगा, जल्दी ठीक होने का नाम ही नहीं लगा और बीच बीच में हमेशा बीमारी होते ही रहेगा, क्योंकि हमारा इम्यून सिस्टम कमजोर हो गया तो ठीक होगा ही नहीं जल्दी से। दूसरी चीज़ कि लगातार लंबे समय तक अगर देखा जाए तो लगातार जो है लंबे समय तक, यानी लंबे लंबे समय तक पेट खराब रहेगा, यानी लूज मोशन की समस्या जो है बना रहेगा, पेट खराब रहेगा लगातार लंबे समय तक। कुछ और भी यहाँ पे हम देख सकते हैं, जैसे त्वचा पर यानी हमारे चमड़ा पर जहाँ तहाँ जो है घाव निकलते रहेगा, यानी घाव का निकलते रहना ये अभी जो है इस बीमारी में दिखाई देता है। लगातार जहाँ तहाँ त्वचा पर हमारा घाव भी निकलते रहता है। साथ ही साथ हमेशा थकान महसूस होगा, यानी हमेशा हम थके हुए से फील करेंगे, महसूस करेंगे, यानी थकान महसूस होना ये अभी इसका लक्षण है। अब जब समस्या बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी तो हमारे शरीर में उतना ज़्यादा एनर्जी भी नहीं रहेगा कि हम बढ़िया ढंग से बोल चाल भी कर सके, यानी हमें बोल चाल में भी बोल चाल में भी कष्ट का अनुभव होगा, यानी बोल चाल में भी कठिनाई महसूस होगी। साथ ही साथ कुछ और भी चीज़ें यहाँ पे हम देख सकते हैं, हमारे शरीर का जो वजन है यानी हमारे शरीर का जो वेट है यह लगातार घटते जाएगा, यानी हमारे शरीर का वजन लगातार कम होते जाएगा। और फाइनली एक और इसका लक्षण हम बता दें, यहाँ तक कि इस बीमारी में जो स्मरण शक्ति है वह भी कमज़ोर होते जाएगी, यानी स्मरण शक्ति जो है हमारा वह भी कमज़ोर होते जाएगा। अब हमारे छात्रों से हम बता दें कि जिसका स्मरण शक्ति कमज़ोर है, यानी कोई चीज़ याद करते हैं भूल जाते हैं, पढ़ाई वाली चीज़ें, तो टेंशन में नहीं डूबना है कि वो कहीं हमको एड्स तो नहीं हो गया, हमारा भी स्मरण शक्ति कमज़ोर है। ले, अब समझना ये है कि जब एड्स की बीमारी होगा तो खाली पढ़ाई वाला चीज़ का स्मरण शक्ति कमज़ोर नहीं होगा, सारे बात का स्मरण शक्ति कमज़ोर हो जाएगा। कौन कौन से आपके जीवन में कौन कौन सी कब कब घटनाएँ घटी है, क्या क्या होता है, आपके फ्रेंड्स कौन है, आपके दोस्तों का बर्ताव आपके साथ कैसा, सारा चीज़ आप भूलने लगेंगे। तो आप लोग, लेकिन छात्रों के साथ क्या है, खाली पढ़ाई है ना भूलने की आदत है, तो इसलिए डरना नहीं है, एड्स की बीमारी नहीं है, निश्चिंत रहना है। स्मरण शक्ति कमजोर एड्स में होता है तो सारी चीज़ें आदमी भूलने लगता है, लेकिन आप सारी चीज़ें थोड़ी भूलते हैं, आप तो केवल पढ़ाई वाला चीज़ भूलते हैं, ठीक है। तो देखिए ये सारा लक्षण है एड्स बीमारी का। अब आपको बता दें कि ये जो बीमारी है, इस बीमारी का प्रसारण कैसे होता है, और यही मेन चीज़ है समझने वाला। प्रसारण का मतलब हुआ इसका एक्सपेंशन, यानी यह एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में किस प्रकार फैलता है, इसके बारे में हम आपको समझाने जा रहे हैं। तो देखिए प्रसारण के बहुत सारे तरीके हैं, ठीक है। जैसे सबसे पहला तरीका जो आप सब लोगों ने भी सुना होगा, अनैतिक यौन संबंध स्थापित करने से यह बीमारी जो है एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में फैलने का चांस ज़्यादा रहता है, अनैतिक यौन संबंध स्थापित करने से। अब इसका मतलब जरा समझना है। तो देखिए अनैतिक यौन संबंध में भी, अनैतिक यौन संबंध का मतलब क्या हुआ, जैसे मान लीजिए कि अगर हस्बैंड वाइफ है, अगर उन दोनों के बीच में यौन संबंध स्थापित हो रहा है, यानी सेक्सुअल एक्टिविटीज़ किया जा रहा है, तो कोई समस्या नहीं है, क्योंकि उन्हें पता है कि हमारे वाइफ या हमारे हस्बैंड दोनों में से किसी को भी ये एड्स की समस्या नहीं है। लेकिन अगर अनैतिक तरीके से यौन संबंध स्थापित किया जा रहा है, जिसमें आप लोग जनरली नाम सुनते हैं वेश्यावृत्ति वगैरह का, ठीक है, तो वेश्यावृत्ति वगैरह का जब सहारा कोई मनुष्य लेता है, ठीक है, यानी अलग-अलग जो वेश्याएं होती है उनके साथ अगर यौन संबंध स्थापित करते हैं तो उसमें इस बीमारी के फैलने का चांसेस ज़्यादा रहता है। इसलिए क्योंकि ये जो वेश्यावृत्ति का प्रचलन हमारे कंट्री में शुरू से ही है, हालांकि अभी ये टॉपिक हम लोग का नहीं है, ये टॉपिक भी काफ़ी इंटरेस्टिंग टॉपिक है, इस पर भी पढ़ने पर पता चलता है कि वेश्यावृत्ति का होना भी और ना होना भी दोनों जरूरी है, यानी इसके गुण और इसके दोष दोनों के बारे में हमें समझना है। इसके कुछ अच्छाई भी है और इसके कुछ बुराई भी है, हालांकि ये अलग टॉपिक हो जाएगा। लेकिन आपको बता दें कि जो वेश्याएं होती है वो बहुत सारे पुरुषों के संपर्क में उसका शरीर आता है, तो अगर उसमें से किसी भी एक पुरुष को एड्स की बीमारी होगी तो वो जो एड्स वाले वायरस हो गए उस महिला में भी वो एड्स के वायरस प्रवेश कर जाएंगे। अगर उस महिला के साथ कोई दूसरा पुरुष जाके यौन संबंध स्थापित करता है तो उसको भी ये बीमारी जो है हो जाती है। यानी अनैतिक तरीके से, गलत तरीके से दूसरे महिलाओं के साथ यौन संबंध स्थापित करने पर भी एड्स की बीमारी हो जाती है। अब ऐसा नहीं कि केवल पुरुषों को महिलाओं के साथ संबंध स्थापित करने पर बीमारी हो गई। अब मान लीजिए कि कोई महिला है, अगर वो किसी ऐसे पुरुष के साथ यौन संबंध स्थापित की जिस जो पुरुष पहले से एड्स से संक्रमित था, तो उस महिला को भी ये बीमारी हो सकती है। लेकिन ध्यान में ये रखना है कि अनैतिक यौन संबंध जब हम जिस व्यक्ति के साथ स्थापित कर रहे हैं, अगर वो एड्स से संक्रमित है तो ही हमें एड्स की बीमारी होगी। अगर दोनों पुरुष और महिला में दोनों में से कोई भी एड्स से संक्रमित नहीं है तो फिर एड्स की बीमारी नहीं होती है, ठीक है। हालांकि केवल अनैतिक यौन संबंध स्थापित करने से ही नहीं, बल्कि और भी बहुत सारे रीजन है, जैसे रक्त के आदान प्रदान से भी एड्स की बीमारी जो है एक स्वस्थ व्यक्ति को हो जाता है, एक संक्रमित व्यक्ति से आसानी से फैल जाता है रक्त के आदान प्रदान से। रक्त के आदान प्रदान में अगर देखा जाए तो जैसे मान लीजिए कि जब कभी किसी रोगी को खून की कमी हो गया, कमजोरी हो गया है, डॉक्टर के पास गया, डॉक्टर साहब बोले कि आपको खून लेना पड़ेगा, तो क्या करेगा? अगर डॉक्टर जागरूक नहीं है, अगर वो रोगी जागरूक नहीं है तो कुछ नहीं करना है। डॉक्टर को जितना पैसा लेना हो तो उतना पैसा ले लेगा कि हम आपको 250 एम एल खून चढ़ा रहे हैं तो जो 250 एम एल खून का इतना दाम हो आप दीजिए। अगर रोगी जागरूक है तो रोगी पहले डॉक्टर से कहेगा कि आप इसका एच I we test करवाइए, इस ब्लड का, कि ये ब्लड जो है एच I we से संक्रमित तो नहीं है। लेकिन अगर रोगी जागरूक नहीं है तो डॉक्टर भी सोचेगा कि क्या टेस्ट कराना, वैसे भी माने बहुत कम परसेंटेज में लोगों का ब्लड जो है एच I we से संक्रमित होता है, तो डॉक्टर संभावना के आधार पर ठीक है यार नहीं होगा संक्रमित, डॉक्टर तो चढ़ा देगा, तो इससे क्या होगा, डॉक्टर का एच I we test कराने का जो खर्चा है वो बच जाएगा, ठीक है। लेकिन अगर बाई चांस वो ब्लड एच I we संक्रमित हो तो रोगी तो गया था कि बस हमको मामूली कमजोरी हुआ है, और उधर से दूसरे बायन लेके चला आया, एच I V virus जो खतरनाक वायरस है वो लेके चला आया ढोकर, और वो ऐसा वायरस है जो आपका कमजोरी को वो दूरे नहीं होने देगा, आपका इम्यून सिस्टम खत्म कर देगा। तो कमजोरी क्या, ये तो बहुत घातक हो गया पहले के कभी कभी कंपैरिजन में। तो इसलिए रोगियों को थोड़ा सतर्क रहने की आवश्यकता है। कभी भी अगर हम किसी का ब्लड ले रहे हैं तो उस समय हमें सतर्क रहना है कि कम से कम एच I V test जरूर करा लें, क्योंकि ब्लड एच I we संक्रमित होने पर खतरा जो है और ज़्यादा बढ़ जाता है। अब देखिए, केवल ब्लड के आदान प्रदान से नहीं, कहीं कहीं लापरवाही जो डॉक्टर्स का होता है इंजेक्शन में। तो अगर हम बात करें इंजेक्शन जब दिया जाता है रोगियों को, अब मान लीजिए कि किसी रोगी को इंजेक्शन दिया गया, ठीक है, डॉक्टर क्या किया, इंजेक्शन को चेंज नहीं किया, इंजेक्शन बदला नहीं, और उसी इंजेक्शन को किसी दूसरे रोगी को लगा दिया। तो आपको बता दें, इंजेक्शन का जो नीडल होता है जब वो नस में जाता है तो आप सबको पता है कि जब नस में सुई दिया जाता है ना, तो पहले नस में नीडलवा जब जाएगा उसके बाद डॉक्टर सब थोड़ा सा ब्लड खींचता है, ये देखने के लिए कि नसों में हलल बाकी ना, यानी नस में अगर इंजेक्शनवा गया है ना तबे जाके उस इंजेक्शन को पुश करेगा और दवा को शरीर में भेजेगा। तो जैसे ही नीडल नस में जाता है तो ब्लड का जो कण होता है नीडलों में लग जाता है, सिरिंजों में आ जाता है।
अगर उसको बिना चेंज किए हुए किसी दूसरे रोगी पर दे, को दे दिया जाए, और कुछ समय के लिए सोचिए कि अगर पहला वाला रोगी एड्स से संक्रमित है तो उसका ब्लड जो उसके निडल में आ गया और ब्लडवा में एचआईवी वायरस है, एचआईवी जो है वायरस एड्स वाला ये उपस्थित था, और उसी को जब किसी दूसरे के नस में इंटर करेंगे तो ब्लड के माध्यम से भी वो वायरस जो है दूसरे रोगी के शरीर में जा सकता है और उसको एड्स जैसी खतरनाक बीमारी हो सकती है। इतना ही नहीं, सेविंग रेजर वगैरह के भी माध्यम से फैल सकता है। जैसे मान लीजिए कि हम सैलून वगैरह में जा रहे हैं सेविंग कराने के लिए, और जब दाढ़ी वगैरह शेव किया जाता है तो हो सकता है मे बी कभी कटे ना, लेकिन मैक्सिमम जरूर कहीं ना कहीं छोटा-छोटा कट लग ही जाता है जब जो व्यक्ति दाढ़ी शेव कराने जाता है। बाई चांस हो सकता है कि कभी ना कटे, लेकिन अगर कट गया तो उसका जो ब्लेड है, ब्लेड में तो रक्त का, ब्लड का कण बैठ गया, और वो ब्लेड में ब्लड का छोटा-छोटा जो कण है वो हम देख भी नहीं पाएंगे अपने आंख से, और उस पर बैठ गया। उसके बाद उस ब्लेड को चेंज ना करे वो सैलून वाला और दूसरे किसी का सेविंग उसी से कर दे, और बाई चांस अगर वो ब्लड उस व्यक्ति के, मान लीजिए कि उस व्यक्ति का भी कहीं कट लग गया और उसका ब्लड वह उसके ब्लड में जाके मिल गया, तो उससे भी वह रोगी जो है एड्स से संक्रमित हो सकता है। तो ये माध्यम है, ये तरीका है जिसके माध्यम से अब एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में एड्स का संक्रमण हो जाता है, यानी स्वस्थ व्यक्ति को भी एड्स हो जाएगा दूसरे, अ, संक्रमित व्यक्ति से। तो देखिए, जनरली लोगों के मन में मेंटेलिटी रहती है कि किसी भी व्यक्ति को एड्स हुआ तो अरे यार ये इसी कारण से हुआ होगा, सेक्सुअल एक्टिविटी अनैतिक तरीके से क्या होगा जिसके कारण एड्स हो गया। लेकिन ऐसी बात नहीं है, और भी बहुत सारे कारण हैं, इन कारणों से भी एड्स हो सकता है। ठीक है, हालांकि सही बात है कि अनैतिक यौन संबंध स्थापित करने से भी होता है, लेकिन इसका कारण और भी तो बहुत सारे हैं। ठीक है, अब देखिए और आगे चलें तो एक और चीज़ हम लोग समझेंगे कि भाई इसका जो कंट्रोल है, इसका नियंत्रण की अगर हम बात करें तो इसका नियंत्रण कैसे किया जाए। तो आपको हम बता दें कि एड्स एक ऐसा बीमारी है जिसके लिए आज तक किसी वैक्सीन का भी निर्माण नहीं हुआ और इसके लिए आज तक किसी मेडिसिन यानी किसी औषधि का भी निर्माण नहीं हो पाया है। यानी इसके उपचार के लिए कोई टीका यानी कोई वैक्सीन भी नहीं बना है, कोई दवा भी उपलब्ध नहीं है। इसका मतलब कि अगर किसी व्यक्ति को एड्स हो गया तो वो कम्प्लीटली अपनी इस बीमारी को ख़त्म नहीं कर सकता है। ठीक है, लेकिन इसके रोकथाम के कुछ उपाय हैं। अब रोकथाम के उपाय आपको समझाने की कुछ खास ज़रूरत नहीं है, आप रोकथाम को खुद से भी समझ सकते हैं। क्यों? क्योंकि भाई एड्स की बीमारी कैसे फैल रहा है उसी पे हम कंट्रोल बना लेंगे, आराम से हम एड्स के रोग से बचे रहेंगे। तो देखिए, सबसे पहली चीज़ की रोकथाम के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, अनैतिक यौन संबंध से भाई दूर रहना पड़ेगा।
किसी भी अननोन, किसी भी अनजाने महिला या पुरुष के साथ यौन संबंध हमें स्थापित नहीं करनी है, क्योंकि हमें क्या पता कहीं वो एड्स से संक्रमित हो, तो इसलिए अनैतिक यौन संबंध से दूर रहना पड़ेगा, पहला उपाय। दूसरा उपाय कि कभी भी अगर हम किसी का ब्लड ले रहे हैं तो उस समय एचआईवी जांच हम जरूर करा लें। इंजेक्शन ले रहे हैं तो उस समय सतर्क रहें कि डॉक्टर इंजेक्शन चेंज किया कि नहीं किया। सेविंग अगर हम करा रहे हैं तो उसका ब्लेड अवश्य चेंज करवा लें। तो ये सारा उपाय हमें करना पड़ेगा, तब जाके इससे हम बच पाएंगे। एक और चीज़ समझिए, अब क्या होगा कि सबसे बड़ा ज़रूरी चीज़ क्या है एड्स के संक्रमण को रोकने के लिए कि भाई जैसे हम लोग पढ़े लिखे हैं और जो भी स्टूडेंट्स इसके बारे में जिसको जानकारी है वो तो समझता है ना कि ये कितना घातक बीमारी है, इसका लक्षण क्या है, इसका कोई नियंत्रण का उपाय ही इसका कोई है ही नहीं, मतलब ये हो जाएगा तो ठीक ही नहीं होगा, ये हम लोग समझते हैं। लेकिन हमारे सोसाइटी में अभी भी बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनको एड्स बीमारी के बारे में अच्छी तरीके से जानकारी नहीं है। तो इसलिए हमें उन लोगों के अंदर भी थोड़ा जागरूकता लाने की ज़रूरत है। यानी एड्स बीमारी के रोकथाम के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि हमारे सोसाइटी के लोगों में जागरूकता लाएं। जागरूकता का मतलब ये हुआ कि सारे समाज के लोगों को हम बताएं कि कितना घातक बीमारी है, इसके लक्षण कौन-कौन से हैं, ये वायरल डिजीज है, इसका प्रसारण कैसे होता है, इसका उप, मतलब इससे बचे रहने के लिए हम क्या उपाय कर सकते हैं, ये सारी जानकारी सारे लोगों को होनी चाहिए। और इसी उद्देश्य से भारत में भारत सरकार के द्वारा निर्धारित किया गया कि कम से कम एक साल में एक दिन ऐसा होना चाहिए जिस दिन पूरे देशवासियों को केवल एड्स बीमारी के बारे में जानकारी दिया जाए। और वह दिन निर्धारित हुआ एक दिसंबर, और एक दिसंबर को हर साल एड्स दिवस मनाया जाता है। और एड्स दिवस के दिन कम से कम आप कहीं भी न्यूज़पेपर पढ़ेंगे एक दिसंबर को, या कोई टीवी चैनल खोलेंगे, या अगर आप यूट्यूब वगैरह ही खोलते हैं तो बहुत सारे डॉक्टर्स वगैरह का वीडियो आने लगेगा। तो कम से कम एक दिन तो ऐसा होता है कि हम जहाँ भी जाते हैं वहाँ पे हम इसी बीमारी के बारे में जानकारी पाते हैं। तो कम से कम साल में एक दिन भी ऐसा होना ज़रूरी था जिस दिन सारे लोगों को इसके बारे में समझाया जाए, बताया जाए। और हर साल अच्छे अच्छे डॉक्टरों के द्वारा सारे सोसाइटी के लोगों को प्रेरित किया जाता है और जागरूक बनाया जाता है। और इस बीमारी के प्रति जो भी नए नए अपडेट आते हैं वो एक दिन कम से कम समझाया जाता है, और इससे लोगों के अंदर जागरूकता उत्पन्न होती है। और लोग जितना ज़्यादा जागरूक होंगे, इसके बारे में जितना ज़्यादा जानेंगे, उतना ही ज़्यादा ये कंट्रोल होगा, क्योंकि काफ़ी तेज़ी से फैलने वाला रोग है। तो उम्मीद करते हैं कि आपको आज का क्लास बेहतर तरीके से समझ में आया होगा। आज हम आपको बताएं एड्स, उसका कारण, उसका लक्षण, उसका प्रसारण, उसका रोकथाम, बाकी चीज़ों के बारे में समझाएं। तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि इस बीमारी के बारे में अधिक से अधिक लोग जान सके और इसको मतलब ज़्यादा से ज़्यादा हम लोग कंट्रोल कर सके इस बीमारी को। तो इस वीडियो में इतना ही रहने देंगे और अगले वीडियो में एक नया टॉपिक लेकर हम आएंगे और उसमें हम लोग समझेंगे रेबीज बीमारी के बारे में।